आज के इस video में मैं आप लोग को आपका जो होता है HDD, जिसे hard disk बोलते हैं, उसका रिपेयरिंग किस प्रकार कर सकते हैं और क्या सी कौन सा इशू हो आता है तो आपका उसका रिपेयरिंग किस प्रकार किया जा सकता है। तो देखिए, ये मैं hard disk लिया हूँ, तो ये फ़िलहाल वर्क में नहीं है। इसका क्या problem था, किस रीजन की वजह से मेरा ख़राब हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। जो ये है WD का है, ग्रीन में है, one T B hard disk है, जो देख सकते हैं आप लोग। साटा ड्राइव में है, आता है, पहले का जो नहीं, अभी न्यू मॉडल जो चल रहा है देख सकते हैं। यहाँ से आप लोग को कंप्यूटर से अटैच के लिए, सॉरी कंप्यूटर अटैचमेंट के लिए ये वाला है और ये पावर के लिए है, देने के लिए है आपका ये। इसे आप पावर दीजिए और ये कंप्यूटर मदरबोर्ड से अटैच होता है केबल दोनों से। तो ये साटा ड्राइव में आप लोग को one T B hard disk है। तो इसका जो problem आता है आप लोग को मैं जनरली रूप से जो बताने वाला हूँ, जब ये साटा ड्राइव आप लोग को कनेक्ट नहीं होता है HDD, तो पहले तो आप अपना जो केबल होता है, जो आप लोग देख सकते हैं इस प्रकार का केबल होता है, तो इसको पॉइंटर देख लीजिए बिल्कुल सही है या नहीं है। इसका चेंज करके पहले आप लोग देख सकते हैं मदरबोर्ड से कनेक्ट करने के बाद। तो अगर ये सही है तो ठीक है, आपका hard disk से problem है। अगर इसको एक बार चेंज चेंज कर दीजिए आप लोग और चेंज करके लगा के देखिए, अगर उस पर भी ये वर्क नहीं करता है तो आप लोग को इसको ये वाला सेक्शन को ओपन करना होगा। तो ये वाला सेक्शन ओपन करने के लिए आप लोग को, मैं ये वाला क्यों ओपन करने के लिए बोल रहा हूँ, इसे ये मदरबोर्ड इसका जो होता है इसी से पावर सप्लाई होता है, इसमें इसी में problem आता है, किस जगह problem आता है वो मैं भी मैं बताने वाला हूँ। तो आप लोग को ये मॉइस्चराइज़र आने की वजह से, ज़्यादा दिन होने की वजह से इसका problem आ जाता है। तो चलिए मैं इसे ओपन कर लेता हूँ सारा स्क्रू को। ये आप लोग को जेके का मिलता है, इसमें इस प्रकार का स्क्रू ड्राइवर आपको मिल जाएगा ओपन करने के लिए। तो आप पहले जाकर जेके का ले सकते हैं, ऑनलाइन भी फ्लिपकार्ट अमेजोन पर ये अवेलेबल है, ले सकते हैं। जेके का इस प्रकार का स्क्रू ड्राइवर आता है, इसमें आपको जो इसमें कंपाउंड में ये सारा स्क्रू लगा हुआ ओपन करने के लिए टोटल मिल जाएगा। टोटल इस प्रकार से आता है, देख सकते हैं इस प्रकार से आएगा, इसी में मिल जाएगा आपको आपको ओपन करने के लिए। तो चलिए मैं अपना सारा स्क्रू को ओपन कर लेता हूँ। तो देखिए अभी ख़राब हो चुका है, दूसरा स्क्रू मैं इसमें लगाऊंगा। तो चलिए इसे भी मैं ओपन कर लेता हूँ। ये ओपन हो चुका है।
तो इसको किस प्रकार से रिप्लेसमेंट किया जाता है, अगर आपके पास ये पूरा बोर्ड ही उड़ गया है तो आपके पास सेम hard disk का बोर्ड लगा कर कर सकते हैं। फिलहाल आपका सही है तो इसको सही करने के लिए आपको मैं बताने वाला हूँ। जो इसका कनेक्टिंग है, यहाँ से कनेक्टिंग होता है और इसका कनेक्टर जो होता है आप यहाँ देख सकते हैं, इस मदरबोर्ड में आपका होता है इस जगह से देख सकते हैं। यहाँ पर मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आप लोग को, इस जगह पर, इस जगह पर आप लोग को देखिएगा मॉइस्चराइज़र आ जा गया। तो इसको आपको जो रबर होता है, जिसे कल पेंसिल के साथ एक रबर मिलता है, वो इससे आप इसका इरेजर से इरेज कर दीजिए थोड़ा सा, तो इससे क्या होगा, इस थोड़ा सा सफाई हो जाएगी। उसके करने के बाद आप इसको भी देख लीजिएगा, इस पैनल ठीक है ना, मुड़ा हुआ है तो नहीं। इस पे उसके बाद इसको लगा कर देखिए, अगर ये वर्क कर जाता है तो आपका hard disk एक बार अटैच करके देखिए, अगर वर्क कर जाता है तो ठीक हो जाता है। तो मेरा ये जो केस में है, ये जो मेरा hard disk है वो बिल्कुल डेड हो चुका है, क्योंकि ये रन रन तो कर ही रहा है, लेकिन बशर्ते इसमें जो एक और problem आता है वो मैं बताने वाला हूँ किस प्रकार का इसका problem है। जो इसका जो मेन problem है, इसका जो सर्किट बोर्ड से नहीं है, इसमें कीट कीट कर आवाज़ आ रही है, यानी जो मोटर रोटेशन करता है उस बजाय उस बजाय यहाँ पर जो रहता है अटैचमेंट केबल उसमें ख़राबी आ चुकी है, जिसके वजह से डेड हो चुका है। तो आपका अगर hard disk के से कीट कीट कर आवाज़ आवाज़ आ रही, धीमे धीमे आवाज़ आ रही है, तो आपको कोई चांस नहीं hard disk रिप्लेसमेंट का, कोई बंद ही बना ही नहीं सकता है। आपका अगर इसे आप डाटा आपका है इसमें लॉस नहीं चाहते हैं तो आपको इसका जो होता है मैकेनिकल इंजीनियर वहीं आपको कर सकते हैं। इसी प्रकार का सेम डी hard disk को ये काफ़ी केयरफुली खोलना पड़ता है। इसको खोलने के लिए ये देखिए चार स्क्रू आपको ओपन करना पड़ेगा, सॉरी चार नहीं, इसमें लगा हुआ रहता है, यहाँ पर भी एक स्क्रू लगा हुआ रहता है, जो फिलहाल मैंने ओपन नहीं किया है क्योंकि मैं इसे डाटा रिकवरी पहले ले चुका हूँ था मैं, जिसमें कोई ज़रूरत था इसलिए मेरा कोई ज़रूरत नहीं। अगर आपका इसमें इम्पोर्टेड डाटा है तो आपको रिकवरी करने के लिए उनका जो इंजीनियर होता है जो इसको आपको उस लैब में देना पड़ेगा और काफ़ी प्रोटेक्शन के साथ ही इसका रिकवरी किया जाता है। सेम आपको hard disk में लगा कर किया जाता है, जो मैं इसमें अटैचमेंट लगा हुआ रहता है कंपोनेंट उसको निकाल कर किया जाता है। तो उसको ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा। तो देखिए एक मैं ओपन किया था, ये ख़राब हो चुका था, तो देखिए इस प्रकार से। तो इसको ओपन करने के लिए क्या केयरफुली करना पड़ता है, इस प्रकार से इसमें लगा हुआ रहता है एक फती गोले की तरह, उसको निकाल कर रिकवरी कर सकते हैं डाटा को। तो आप नॉर्मल घर पर तो कर ही नहीं सकते हैं। आपको ये वाला देखिए, अगर आपका hard disk आवाज़ नहीं आ रहा है तो आप इसे hard disk लेकर इसका जो होता है सर्किट बोर्ड को चेंज करके देखिए, अगर इससे चेंज हो जाता है तो आपका सही हो जाता है चेंज करने के बाद, तो आप आराम से आपका डाटा रिकवरी हो सकता है, hard disk चालू हो जाएगी, आपका जो HDD होता है वो वर्क में आ जाएगा। लेकिन आपको इसको करने के बाद भी नहीं होता है तो कोई ऐसा नहीं है, hard disk आपका बेकार हो चुका है। अब hard disk का टोटल यूज होना बंद हो चुका है। लगभग लगभग कुछ ही सिस्टम में अभी hard disk आ रहा है, क्योंकि इसका रनिंग करने के बाद ही इस प्रकार से इशू आ जाता है काफ़ी पुराना होने के बाद। अब इसके जगह एस एस डी ने ले लिया है, तो अब उसका भी कॉस्ट काफ़ी कम पड़ रहा है। hard disk तो पहले के पीछे कम पड़ रहा है एस एस डी का, और hard disk तो पहले से ही कम था, अभी भी, और इसका प्राइस लो हो चुका है एस एस डी के मुकाबले। एस एस डी आपका अभी आपको दो सौ छप्पन जी बी लेने जाएंगे, दो सौ छप्पन जी बी लेने जाइएगा तो उसका प्राइस आपको लगभग लगभग दो से ढाई हज़ार रुपया लग जाएगा। लेकिन दो से ढाई हज़ार में आपको वन टी बी का ये मिल जाता है hard disk. तो यही कंपेरिजन है दोनों में कि फ़र्क है दोनों का, क्योंकि सस्ता में ज़्यादा आपका स्टोरेज डिवाइस मिल सकता है, लेकिन ये ज़्यादा आपका सुरक्षित नहीं है। एस एस डी सुरक्षित है, उसमें हार्ड काफ़ी सिस्टम को भी फास्ट कर देता है। तो आज का बस video यही था दोस्तों, ऐसे ही टॉपिक हमेशा हम लाते रहेंगे, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजिए, ताकि आगे से जो भी मैं video अपलोड करूँ आप लोग को देखने को मिलता रहे। तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर subscribe करें।